आईएगा कादिर की अपडेट से आपके पास देखें इस वक्त मैं वजिराबाद के उसी जगा पर मौझूद हूँ जहां पर यह वाक्या पेश आया कुछ दिर पहले और अभी तक लोगों की बड़ी तादाद यहां पर मौझूद है कंटेनर जो है इमरान कान साब का वो यहां पर रोक दिया गया है उसे अपनी जगा से मूव नहीं किया गया जो सीनियर लिडर्शिप है वो यहां से रवाना हो गई कैमरामेन से कहूं का थोड़ा सा अगर आपको दिखाए कंटेनर कहां पर मौझूद है इसके उपर आप पंजाब पुलीस के एहलकारों को देख सकते है और जो सिक्योर्टी के लोग है वो अब इस वक्त जायजा ले रहे हैं जो तहकीकाती टीमे हैं वो भी यहां पर मौझूद है गोली कहां पर लगी कहां से आई कितनी गोलिया लगी इस चीज़ का भी जायजा लिया जा रहा है पुलीस हैलकारों ने कंटेनर का कंट्रोल एक तरह से संभाल रखा है उसके आसपास अगर आप देखें तो लोग अभी भी जमा हैं लोग मुबाइल फून से फोटेजिस बना रहे हैं वीडियो बना रहे हैं और इस वाके से मुतलिक अपनी अपनी क्यासराईयां हर सता पर जारी हैं लेकिन पुलीस हैलकारों की और रेस्क्यू की जो टीमे हैं वो अभी भी यहां पर मौझूद है इमरान खान साथ इस वक्त लाहौर पहुँच चुके हैं उनके जो दूसरे साथी थे उन्हें भी लाहौर की जाने मुंतिकल किया गया है फैसल जावेद को भी लहोर की जाने बेज़ दिया गया है जो यहां के मुकामी रहनुमा थे जो जखमी हुए थे उनको भी लहोर बेज़ा गया तो इस तरह अवराल जो यहां की सिच्वेशन है वो लोग थोड़ा गमो घुसे का इज़ार कर रहे हैं यहां से जाने के लिए हुकामी लीडर्शिप आई अली जैदी आए फवाद चोधरी ने भी यहां पर तकारीर की लोगों का जो ज़जबा बुलंद करने की कोशिश की लेकिन लोग बदस्तूर घुसे में हैं उन्हें इस बात का भी दुख है कि उनके इलाके में यह बदकिसमत वाक्या पेश आय और यहां से यह सारी अटैंट हुई पूरा मुलक इस वक्त इसी चीज़ को डिसकस कर रहा है और इसी के उपर अपनी नाराजगी का इसार कर रहा है लेकिन ओवराल लोग जो है वो अभी फिलहाल पीसफुल है और सिचुएशन यहां पर अंडर कंट्रोल दिखाई दे रही है सिक्योर्टी और कानू नाफिस करने वाले जो इधारे हैं उनकी तहवील में एक तरह से दे दिया गया है और वो अब इसका जाइजा लेकर जो तहकीकात है वो आगे बढ़ाएंगे यहां से कुछ मुकामी लोग बता रहे हैं कि मश्कूक अफरान को गिरफतार किया गया है खास और पर कुछ वीडियो भी सामने आ गई किसी के हाथ में पिस्टल था कुछ नौजवान इस अटेंप्ट को बचाने की भी कोशिश करे दे कंटेनर के सराउंडिंग में सीसी टीवी फूटेज़ ना होने की वएसे कुछ वीडियो श्वाहिद मिलने में मुश्किला क का सामना जरूर करना परेगा लेकिन के चारों अतराव लोग बिल्कुल कादिर आपसे हम एक बार फिर चाहेंगी आप वो कंटेनर दिखाए जहां पर आपने का कि पुलिस ने उसका कंट्रोल संभाल लिया है और जरा उस बारे में हमें एक बार फिर बताईए गया जहां ब जो मरकजी दर्वाजा है उसे बंद कर दिया गया है केंटेनर की लाइट्स ओफ कर दी गई है ड्राइवर भी अब इसमें मौजूद नहीं है जो बाकी लीडर्शिप की वो भी निकल चुकी है लेकिन जहां पर ये वाक्या हुआ कैसे हुआ, क्या महरकात थे गोलियां कितनी लगी, कहां कहां पर लगी किस किस चीज़ को हिट किया गया उस चीज़ों का इस वक्त जाइजा लिया जा रहा है जबके केंटेनर के आगे पीछे अवाम की एक बड़ी तादाद, एक हजूम जैसी कैफियद, अभी भी यहां पर देख सकते हैं जो लोग हैं वो यहां से रवाना हो चुके लेकिन यहां कामी लोग हैं, वो बड़ी तादाद में यहां का रुख कर रहे हैं और इस सिच्वेशन को विटनेस कर रहे हैं मुबाइल फोन्स के जरीए वीडियो बना रहे हैं, जब यह कंटेनर आ रहा था उस वक्त भी मैं इस कंटेनर के उपर मौझूद था कुछ दिर पहले इमरान खान साब का इंटर्व्यू किया उसके बाद कंटेनर के उपर मौझूद था तो कुछ लोगों की वीडियो रेकॉर्ड कर रहा था यह आप अगर कंटेनर को देखें, मैं नाजरीन को समझाने के लिए दुबारा कैमरामेन से कहूंगा, कंटेनर के पास और बिल्डिंग के पास का आप ज़रा फासला देखिए यह बहुत ज़्यादा कोई फासला नहीं है, यह कोई ऐसी रोड नहीं है जो कंटेनर के सामने जंगला लगा है, जहाँ पर स्पीकर इस वक्त आपको शायद नजर आ रहे हो, स्पीकर है, यह चोटा सा जंगला लगा हुआ है यहाँ पर उनके सिक्योर्टी गार्ड्स खड़े रहते हैं हार टाइम और स्पीकर के बिल्कुल पीछे इमरान खान साब मौझूद रहती है और कंटेनर के दाएं बाएं हर तरफ सिक्योर्टी की गारियां प्लस जैमर्स और जितने प्रोटोकोल्स लिये जा सकते थे वो लिये गए लेकिन चुके बिल्डिंग्स इतनी ज्यादा करीब हैं और इसका फाइदा उठागर कोई भी अगर इमरान खान साब को हिट करना चाह यहां पर रोट पर सड़क पर मौझूद था बहां से उसने वर्ट्स फाइल किया आप बिल्कुल ठीक कह रही है लेकिन चुके इतलात यह हैं कि हमलावर एक से जाय थे और बिल्डिंग के ऊपर भी कुछ लोगों को शुबा है कि कुछ मश्कूक अफराद थे इसलिए नौजमान उन्हें बचाने की कोशिश कर रहा है तो डिफरेंट एस्पेक्ट्स है मैं सरफ यह बता रहा हूं कि यह कितना गहर महफूज एक तरह से हो सकता है कि बिल्कुल केंटेनर और बिल्डिंग्स का भी फासला बहुत कम है तो वहां से भी कोई अटेंट की जा सकती थ फिर नीचे तो मैंने आपको बताया कि पुलीस की इतनी नफरी है कि हमारी जो गाड़ियां खान साब के कंटेनर के आगे-ागे मूव कर रही होती है उनके इलावा और कंटेनर के हिसार के दर्मियान किसी गैर मुदलका शक्स को नहीं आने दिया जाता उनका जितना सिक्यू लेकिन जहां पर इतना ज्यादा रश और लोग कंटेनर के इतने चारों तरफ जमा हो जाएं महां पर लोगों को कंटेनर से दूर रखना नामुम्किन था इसी का किसी ने फाइदा उठाया और फिर यह सारी सूर्ट्या डिवाग रहा था तो उससे अपना एक एक हमें नजर आ रहा है तयार किया था कादर जाहरे शुरू में सब पैनिक थे नहीं मौलूम हो रहा था क्या हुआ क्या हुआ निवा लेकिन आप हमें बताईए आप कंटेनर पे थे हमलावर के हाथ में हमें पिस्टल दिखाई देता है जबकि जो आवाज है वो SMG की है उस क् बता रहा हूं क्यूंकि मैं खान साब के थोड़ा सा पीछे कंटेनर के उपर मौजूद था और जिस जानिब सब देख रहे थे मेरा शक भी उसी बिल्डिंग की तरफ है क्यूंकि वहां से कुछ मश्कूक लोग निकले हैं और पिर उन्हें रेस्ट किया गया और लोग लेक कि वह पिस्टल की आवाज से तोड़ी मुख्लिफ लगती है तो एक दम से फाइर हुए फिर थोड़ा सा वक्फा और फिर दुबारा से फाइरिंग हुई और फासा बिल्कुल नीचे जूगे है लोग या बर्स पाइर हुआ उससे जखमी हुए यह कुछ हम लेकि वह तो ब शायद नहीं कर सकता अगर उपर से आप हिट करना चाहें तो वो बॉड़ी पर सकता है और टांगों को भी रहे कर सकता तो मुझे पता पर किसी हाइट प्लेस पे भी था इसी लिए जिस साइड पर सारे देख रहे थे या जहां से आवाज आई ब्रश लगने की वह साइड वही है जो बिल्डिंग स्की में आपको बता रहा हूं लेकिन चुके वीडियो अब सिरफ नीचे के हिस्से की सामने आई या कोई शक्स न ने देखा कि रात में फाइर वर्क्स होता है मेरे पास वो फुटिजिस मौजूद है मैंने बनाई विए मैं आपको बेज भी दूँगा आप अपने नाजरीन को दिखाईएगा कि दिन के वक्त भी जहां जहां से इमरान खान साब का काफला गुजरा था वहां पर फाइर किया है क्योंकि जहां जहां से खान साब का काफला गुजरता था तो वो शूरलिया पटाके जो कुछ भी है वो चलता है लगबग उसकी आवाज भी ऐसी रहती है और लोग एकदम से डरते हैं लेकिन फिर लोग समल जाते हैं कि अच्छा ये था इस बार जब हुआ तो फ्र सबने का केंटेनर से नीचे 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 तो समझने का और देखने का मौका ही नी मिला लोग केंटेनर की जो बार है वो वेस्टाइट से भी नीचे की है उसके नीचे छुपके पना लेने की कोशिश करने लगे कि अगर दुबारा से गोलिया चलती है या एक्स्ट्रा बचना है हम भी सीडियों से होते हुए कंटेनर के अंदर वाले रास्ते की तरफ मूव करना शुरू हुए वहाँ पर जब पहुंचे तो वहाँ अलग से बगदर मची हुई थी उपर से इतला नीचे पहुंचाई जा रही थी कि अटैक हो गया गोलियां लग गई और फिर खा रहना कबल अजबकत है लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि यह अटैंप्ट एक जगा से नहीं डिफरेंट साइड से हुई है क्योंकि जिस तरफ मेरा माइंड जा रहा है वो बिल्डिंग के उपर की साइड से जा रहा है कि शायद वहां से किसी ने कोई अटैंट करने की कि नीचे से इम्रान खान साब को निशाना बनाना थोड़ा सा मुझकिल भी है और उनके जिस तरह आप बता रहे हैं कि पाउं को हिट कि आप तो इतलात आगे है कि उनके पाउं को गोली लगी तो इम्रान खान साब का जो पाऊं का हिस्सा है अगर आप मैं एक बार दुबा पाउं को कैसे हीट कर सकता है यहाँ पर कोई इस तरह की सिचुएशन नहीं है कि डिरैक्ट इनके पाउं को हीट किया जा सकता है लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि यह अटेम्ट कही हाइट होने के वज़े से उनके पाउं जखमी हुए या बाकी लोगों को फायर लगा लेकिन बेराल मैं भी अज्यूम ही कर रहा हूं मैं कोई हत्मी राय नहीं दे रहा चुके इस कंटेनर पर मौझूद था तो अपनी इन्फोर्मिशन आपके साथ शेयर कर रहा हूं या असेस्मेंट शेयर कर रहा हूं कि हो सकता है मुबयना तोर पर ऐसा भी कुछ हुआ हो लेकिन य लोगों ने अपने नाजरीन तक पहुँचा है उस वक्ट जो केंटेनर की सूर्टेयाल थी एक लम्हे के लिए ऐसा लगा येकीन मानिये एक लम्हे के लिए ऐसा लगा जैसे को बहुत बड़ा नुकसान हो गया लोग रोने लगए थे जब ये आवाजें आ रही थी कि खान के अंदाजा लंगायें के तस्वीह न्के हाथ से नहीं नीचे गिरी जब तक उन्हें गाड्य चाहिए 2015 काष़ काई में ने पहुट हमी जचे जचा हीा जब देखाल yang और के लिए बर मुकी यहा पर मीडिया है मरकी लीजिए नगा ते लीजिया को इ touched ला ही थे अब रशियन टेलिवीजन के कुछ लोग आये हुए थे इम्रान खान साब का इंट्रिवू करने के लिए तो उन लोगों ने भी ये मिनाजर देखे और जब ये वाक्या हुआ तो फिर ग्यार मुलकी मीडिया को भी कहा गया कि वो फॉरन यहां से निकले फॉरन निकले ले उनको मैंने देखा कि वो अपनी कलाई को पकड़े उन्होंने बताया कि मुझे गोली लगी है तो फॉरी तोर पर मैंने उन्हें एम्बॉलेंस की तरफ ले गया और एम्बॉलेंस में बिठाया और फिर वहां से उन्हें रवाना करवाया तो फिर बाद में फैसल जावेद क को देखा पिर यहां के जो मुकामी लीडर है वो तो चार पांच लोग तो खुद अपनी आँगों से देख लिए रहा है जखमी हुए फिर कंटेनर से अनाउसमेंट की जाती रही के कंटेनर का रास्ता चोड़ दे अंदर कुछ जखमी लोग मौजूद है तो उस वक्त तो अब लाल जिस तरह का यह वाकिया था या जिस लेवल की अटेंट थी एक बहुत बड़ा नुक्सान होते होते बच गया है और शायद बहुत सारे लोगों की दौएं काम आई है जो इमरान खान साब की जान बच गई वरना जिस लीडर किसम की यह अटेंट थी और जितन कुलोज ये सब बोच दा, खदाना खास्ता हुड़ा टादेर